Hello everyone, welcome to Dr. Gunjan's classes. Uh, myself Dr. Gunjan. और आज हम बात करने वाले हैं chapter LIFE PROCESSES के लास्ट पार्ट की। सो, ये जो chapter नंबर वन है आपका यूनिट नंबर टू का वर्ल्ड ऑफ लिविंग, ये इसका बहुत ही लंबा chapter है। सो, इस chapter को आज हम इस वीडियो के साथ कंप्लीट करने वाले हैं। सो, इस chapter में हम लोगों ने अभी तक सारे के सारी लिविंग बींग्स की न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्ट और इनफैक्ट EXCRETION भी एनिमल्स के केस में स्टडी कर ली है। अब इस वीडियो में सिर्फ EXCRETION in plants, sorry EXCRETION part ही बचा है in plants and animals. EXCRETION दोनों रहता है, ट्रांसपोर्ट तक हम कंप्लीट कर चुके हैं अभी तक। सो, अगर आपको इस इसमें बाकी सारे पार्ट्स भी पढ़ने चा-, पढ़ना चाहते हैं इस chapter के बारे में, सो मैं उन सभी के लिंक्स इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी इस वीडियो के। आप वहां पर जाकर you can go through there and, uh, go read those parts through the video. And, uh, if you still have any doubts तो आप मुझे, uh, कमेंट में कमेंट, comment box में कमेंट कर सकते हैं। So I will try to solve your queries as soon as possible. So coming back to the video, आज हम बात करने वाले हैं EXCRETION की। EXCRETION जो है ह्यूमन बीइंग्स में किस तरह से होती है और प्लांट्स में किस तरह से होती है, और दो बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, आर्टिफिशियल kidney और organ donation. ये एक नॉर्मल काइंड ऑफ टॉपिक्स हैं जो कि हर कोई रिलेट कर सकता है एक अपनी आम जिंदगी में, जिसके बारे में थोड़ा-थोड़ा सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। और ये आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है। समटाइम्स इसमें से टू मार्क्स का कोई नोट लिखने को आ जाता है, थ्री मार्क्स में ये पूरा का पूरा, आ, सेंटेंस आ जाता है, और मे बी वन मार्क्स में ये एक, आ, वन मार्क क्वेश्चन की फॉर्म में भी आ सकता है। सो, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे EXCRETION की। EXCRETION का मतलब क्या होता है? EXCRETION का मतलब है बॉडी से एक्सक्रीट आउट करना। What do you mean by excrete out? Excrete मतलब रिमूवल, जो हमारी बॉडी में, ठीक है, ये हम ह्यूमन बींग्स की बात करें EXCRETION में, ठीक है। तो जो हमारी बॉडी में कोई भी वेस्ट प्रोड्यूस होते हैं, हम लोगों ने न्यूट्रिशन में पढ़ा था, हम लोग खाना खाते हैं खाते हैं, उसमें से जो हमें बॉडी में चाहिए होती है पहले वो सब ब्रेक डाउन होता रहता है, ठीक है। कार्ब्स, प्रोटीन्स और फैट्स जो हैं वो उसको एब्जॉर्ब कर लेती है हमारी बॉडी, जो वेस्ट बच जाता है उसको फर्दर आगे भेज देती है। तो जो हमारी बॉडी अपना मैक्सिमम काम करने के बाद जो भी ऐसे प्रोडक्ट्स जो हमारी बॉडी को अब उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, there is no need ठीक है, फॉर आवर बॉडी। सो अब वो वेस्ट हो गया, वो ट्रैश हो गया हमारी बॉडी के लिए, तो उसको हमारी बॉडी से निकालना भी बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि वो पॉइजनस होता है, अदरवाइज वो हमारी बॉडी को हार्म करने लग जाएगा। सो, उस पूरे प्रोसेस को जो हमारी बॉडी से वो मेटाबॉलिक नाइट्रोजन वेस्टेज, जो हार्मफुल मेटाबॉलिक नाइट्रोजन वेस्टेज हैं, उसकी रिमूवल के प्रोसेस को क्या कहा जाता है? EXCRETION. सो अगर इसकी डेफिनेशन की बात करें, ये it is the process of the removal of harmful metabolic nitrogen wastage from the body. अब यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स की अगर हम बात कर रहे हैं, जैसे कि अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ये हमने न्यूट्रिशन में भी पढ़ा था कि इसमें डिफ्यूजन के थ्रू, सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू क्या हो जाती है? EXCRETION हो जाती है। सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू EXCRETION कैसे होती है? इसका जो बॉडी सरफेस है वो एनवायरनमेंट के डायरेक्ट कांटेक्ट में रहता है, ये सिंगल सेल्ड है, ठीक है। तो इसके कारण सिंपल डिफ्यूजन से जो वेस्ट बनता है वो बाहर एक्सक्रीट आउट हो जाता है। अगर आपने ये पाँच स्टेप्स हमने न्यूट्रिशन में पढ़े थे, अगर आप उसके बारे में फिर से देखना चाहते हैं तो आप उस वीडियो में जाके देख सकते हैं। Next coming to the multi cellular organisms. Multi cellular organisms जैसे कि ह्यूमन बींग्स, ठीक है, ये आम तो है नहीं, ये बहुत ही स्पेशल है। ऑब्वियसली ह्यूमन बीइंग स्पेशल है तो इसके अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं, जितने भी सिस्टम्स वर्क कर रहे हैं, वो भी स्पेशलाइज्ड ही होंगे, स्पेशल ही होंगे। सो EXCRETION भी कौन सा अलग है? EXCRETION में भी एक स्पेशल ऑर्गन हमारे यहाँ पे यूज होता है। पूरा का पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम है हमारी बॉडी में, फुली फ्लेश्ड। सो हमारी जो बॉडी है वो बहुत ही एक कॉम्प्लेक्स मशीनरी है, बहुत ही एडवांस मशीनरी है जो कि अपना मैक्सिमम वर्क करती है, ठीक है। सो EXCRETION अगर हम ह्यूमन बींग्स के बात करें, ह्यूमन बींग्स में एक पूरा का पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम रहता है। इसके अंदर कितने कितने क्या क्या है इस एक्सक्रीटरी सिस्टम का part? A pair of kidneys. Pair मतलब दो किडनीज होती हैं, kidney number one, kidney number two, ठीक है, एक राइट kidney, एक लेफ्ट kidney. अब दो kidney है तो उनको जोड़ने के लिए दो ही यूरेटर्स होंगे, ठीक है, दो ही यूरेटर्स होंगे, एक राइट kidney का यूरेटर, एक ये लेफ्ट kidney का यूरेटर। ये दोनों कंबाइन कहाँ पे करते हैं? ये इस यूरिनरी ब्लैडर में। यूरिनरी ब्लैडर एक होता है और उसके बाद यहाँ पे टेम्पररी यूरिन स्टोर होता है, अर्ज लगती है, उसके बाद यूरेथ्रा के थ्रू बाहर वेस्ट मटेरियल बाहर रिमूव हो जाता है। सो बेसिकली जो चार पार्ट्स इंपॉर्टेंट जो रोल प्ले करते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम में humans के केस में, two kidneys, two ureters, one urinary bladder and one urethra.
अब kidney की जो लोकेशन है वो भी इंपॉर्टेंट है। ह्यूमन बॉडी में kidney की लोकेशन कहाँ पे है? ये जो एब्डोमेन होता है ना, उसके आ, उसके पास लोकेटेड होते हैं। तो हमारी जो बैकबोन है उसकी आइदर साइड पे ये दो किडनीज इस तरह से लेफ्ट और राइट पड़ी होती हैं। इनका काम क्या है? इनका काम है ब्लड में से वेस्ट प्रोडक्ट्स को फिल्टर आउट करना, ठीक है। So purpose of making urine, kidney का काम क्या है? यूरिन। टू यूरिन क्यों बनाते हैं? ताकि वेस्ट प्रोडक्ट्स को फिल्टर आउट कर सके ब्लड में से। उसके बाद किडनीज में जितना भी नाइट्रोजनस वेस्ट होता है, जैसे यूरिया, यूरिक एसिड, वो सारा का सारा ब्लड में से किडनीज रिमूव करवा लेती हैं। अब kidney अकेले कैसे काम करती है? इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिल्ट्रेशन यूनिट पड़ा होता है। क्या पड़ा होता है इसमें? एक नहीं, एक से कहीं ज्यादा फिल्ट्रेशन यूनिट्स पड़े होते हैं। उसको क्या बोला जाता है? नेफ्रॉन। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, note down this point, nephron. What is nephron? Nephron एक ऐसे ऐसा फिल्ट्रेशन यूनिट है जो कि किडनीज में फिल्ट्रेशन का काम करता है। नेफ्रॉन का पूरा का पूरा स्ट्रक्चर भी आ सकता है, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो इसको हम ध्यान से देखेंगे। सो हर एक kidney में बहुत सारे नेफ्रॉन्स पड़े होते हैं और हर नेफ्रॉन में अगर हम एक नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर की बात करें तो उसके अंदर एक कप शेप्ड, कप की तरह दिखने वाला एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जिसे क्या बोला जाता है? बोमैन्स कैप्सूल। क्या बोला जाता है? Bowman's capsule. इसके पास, इसके अंदर बहुत सारी ब्लड कैपिलरीज, थिन वॉल्ड, बहुत ही पतली वॉल्ड वाली ब्लड कैपिलरीज इकट्ठी फॉर्म में प्रेजेंट होती हैं, जिसको क्या बोला जाता है? ग्लोमेरुलस। प्लीज हम ये नाम याद करेंगे, आपको याद करनी है, ठीक है। आप एक बार पढ़ेंगे, दो बार पढ़ेंगे, you will get familiar to this word, so please don't hesitate. कुछ भी आपको क्वेश्चन लग रहा है तो आप मुझसे डाउट क्लियर कर सकते हैं, बट आपको ये पढ़ने ही पढ़ने हैं। तो अभी तक हमने क्या बात करी, हर kidney में बहुत, एक kidney में बहुत सारे फिल्ट्रेशन यूनिट्स प्रेजेंट होते हैं जिसे नेफ्रॉन कहा जाता है। और हर नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर की, अगर हम एक नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर पढ़ें तो उसके पास एक कप शेप स्ट्रक्चर होता है जिसे बोमैन्स कैप्सूल कहा जाता है। उस बोमैन्स कैप्सूल में एक फर्दर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है ग्लोमेरुलस। वो किससे बना हुआ है? बहुत सारी थिन वॉल्ड ब्लड कैपिलरीज से बना हुआ है। इनका काम क्या है? ब्लड को फिल्टर करना। ब्लड को छानते हैं ये, ब्लड को छानने के लिए एक मशीनरी है यहाँ पे। तो ब्लड को फिल्टर करके बोमन्स कैप्सूल क्या करता है, उसका ग्लोमेरुलस ब्लड को छान रहा है, ठीक है। ये देखिए यहाँ से खून आ रहा है रीनल आर्टरी से, ठीक है, यहाँ से ये ब्लड बोमेन्स कैप्सूल में ग्लोमेरुलस इसको फिल्टर कर रहा है, फिल्टर करके उसका फिल्ट्रेट कहाँ इकट्ठा हो गया, यहाँ बोमेन्स कैप्सूल में, ठीक है। उसका यही काम है, नेफ्रॉन का यही काम है, ठीक है। उसके बाद हम, उसके बाद क्या होता है कि जो ग्लूकोज है, अमाइनो एसिड्स हैं और बाकी मेजर अमाउंट ऑफ वाटर है, वो इनिशियल फिल्ट्रेट की तरह प्रोड्यूस होता है, ठीक है, जिस, जो कि यूरिन बन जाता है अलोंग द ट्यूब, वो मूव कर जाता है। तो हर एक हेल्दी एडल्ट में जो इनिशियल फिल्ट्रेट बनता है वो कितना बनता है, 180 लीटर डेली। कितना बनता है, इतना ज़्यादा लीटर, अ, इनिशियल फिल्ट्रेट हमारी बॉडी में डेली बनता है, 180 लीटर। जबकि एक्सक्रीट आउट कितना करते हैं हम लोग, सिर्फ 1 टू 2 लीटर, बाकी सारा का सारा रीएब्जॉर्ब हो जाता है। रिमेनिंग फिल्ट्रेट क्या होता है, पहले एब्जॉर्प्शन हुई, अब फर्दर रीएब्जॉर्प्शन हो जाएगी kidney ट्यूब्यूल्स में। तो जितना हमारी बॉडी में एक्सेस वाटर है, अमाउंट ऑफ डिजॉल्व वेस्टेज है, ठीक है, वो ज़्यादा से ज़्यादा उसमें से पानी रीएब्जॉर्ब करके जितना नाइट्रोजन वेस्ट है वही एक्सक्रीट आउट होता है। ओके, किडनीज काम करती हैं ब्लड फिल्ट्रेशन का। kidney के अंदर क्या होता है, नेफ्रॉन होते हैं बहुत सारे। हर एक नेफ्रॉन में पूरा का पूरा फिल्ट्रेशन प्रोसेस किस तरह से होता है पूरे स्ट्रक्चर में स्टडी किया। उसमें ग्लोमेरुलस होता है, बोमेन्स, बोमेन्स कैप्सूल होता है, बोमेन्स कैप्सूल में ग्लोमेरुलस होता है, ठीक है, वो फिल्टर आउट करते हैं, एब्जॉर्प्शन और रीएब्जॉर्प्शन हो जाती है। यहाँ देखिए ये बोमेन्स कैप्सूल है, ये ग्लोमेरुलस है, यहाँ पे फिल्ट्रेशन हो गई, ये फर्दर, फर्दर आगे मूव करता चला जाता है, यहाँ पे रीएब्जॉर्प्शन ऑफ ब्लड होती चली जाती है, ठीक है, ये कलेक्टिंग डक्ट बन गई आगे। तो ये जो पूरा डिटेल है हम सीनियर क्लासेस में इसको और अच्छे से स्टडी करते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, अब kidney में से यूरिन बन गया, यूरिन बन के कहाँ पहुंचेगा, यहाँ से यूरेटर में, इधर से कहाँ जाएगा, ये वाले यूरेटर में, दोनों यूरेटर से जुड़ के कहाँ चला गया, यूरिनरी ब्लैडर में। जब ब्लैडर में, अ, यूरिन पहुँचता है तो ब्लैडर एक्सपैंड कर जाता है, जिससे अर्ज लगती है यूरिन को रिमूव करने की बॉडी से। सो, जो यूरिनरी ब्लैडर होता है वो एक मस्कुलर स्ट्रक्चर है, मस्कुलर है तो ये नर्व के कंट्रोल में रहता है, यानी कि हम यूरिन को एक्सक्रीट आउट रिमूव करने की बॉडी से जो अर्ज है उसको निकालना है, उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। हमें आया भी हो तो we can control the urge to urinate, और फाइनली यूरेथ्रा के थ्रू उसको एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। So this is about the human respiratory system. Then comes the another important topic, that is artificial kidney. So artificial kidney क्या होती है?
Sometimes due to some prolong diseases, कुछ लंबी डिजीज चल गई या फिर कोई एक्सीडेंटल केस हो गया या कुछ भी हो गया जिससे हमारी बॉडी के कुछ ऑर्गन्स काम करने बंद कर देते हैं। पर यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? किडनीज की। कुछ डिजीज के कारण kidneyfail हो गई इन केस किसी की बॉडी में, तो अब क्या होगा? kidneyfail होगी तो क्या होगा सोचिए। kidneyfail हो गई तो वेस्ट मटेरियल एक्सक्रीट आउट कैसे होगा बॉडी से? kidney नहीं काम करेगी तो पूरा का पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम का प्रोसेस खराब हो गया ना, तो वो फिल्टर आउट नहीं कर पाएगा, ना ही वो आगे फर्दर मूव कर पाएगा, तो यानी कि पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम वेस्ट खराब हो गया। अब हमारी बॉडी में वेस्ट मटेरियल इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा, जिसके कारण हमें बहुत प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। सो, इसके लिए आर्टिफिशियल kidney बनाई गई। आर्टिफिशियल kidney मतलब एक प्रोसेस है जो humans द्वारा बनाया गया है जिसे हीमोडायलिसिस कहा जाता है। हीम मतलब ब्लड, ब्लड को फिल्टर आउट किया जाता है, ठीक है, ब्लड को क्लीन किया जाता है आर्टिफिशियली। सो इस प्रोसेस को बोलते हैं हीमोडायलिसिस। इसमें क्या होता है, इसमें ये एक टैंक है, ठीक है, ये एक टैंक होता है जिसमें सिलेक्टिवली परमिएबल मेम्ब्रेन लगी होती है। इसके अंदर डायलिसिंग फ्लूइड डाला जाता है। dialysis फ्लूइड ये इस तरह से फ्रेश डायलिसिंग सॉल्यूशन इसमें इस टैंक में डाला जाता है, ठीक है, जिसके अंदर सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगी हुई है जैसी हमारी बॉडी में होती है, ठीक है। और इसका जो ऑस्मोटिक प्रेशर है वो ब्लड के सेम रखा जाता है, ठीक है, ताकि इसमें कोई भी नाइट्रोजन वेस्ट नहीं होता, राइट। तो जब पेशेंट क्या है, पेशेंट को लिटाया गया, पेशेंट की बॉडी से इसको कनेक्ट किया गया, पेशेंट की बॉडी से ब्लड बाहर निकाला जाता है जो कि फिल्टर करना है, ब्लड को ही तो फिल्टर करना है। यहाँ पे अनफिल्टर्ड ब्लड आया, वो इस टैंक के थ्रू, इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू पास किया जाता है। उससे क्या होता है कि जो डायलिसिंग सॉल्यूशन है, जो एग्जैक्ट हमारी बॉडी में काम होता है, वो यहाँ पे काम हो रहा है, उसको फिल्टर आउट किया जाता है, ठीक है। तो जो भी एक्स, लाइक एक्सेस सॉल्ट और यूरिया होता है वो यहाँ से बाहर निकलता चला जाता है और फ्रेश सॉल्यूशन इसमें ऐड होता जाता है। अब ब्लड यहाँ से क्लीन हो गया, इस क्लीन ब्लड को धीरे-धीरे इसी तरह से humans में वापस डाला जा रहा है। सो ये का पूरा का पूरा प्रोसेस dialysis कहलाता है या आर्टिफिशियल kidney भी बोलते हैं इसे। तो जब पेशेंट को इसके थ्रू पास किया जाता है तो वेस्ट प्रोडक्ट जो ब्लड से डिफ्यूज करके डायलिसिंग फ्लूइड में चले जाते हैं और प्यूरिफाइड ब्लड वापस से पेशेंट के अंदर पंप बैक कर दिया जाता है। इसका फंक्शन तो सिमिलर है नॉर्मल kidney से जो humans के अंदर काम करती हैं, बट एक फ़र्क है, वो फ़र्क तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। वो फ़र्क क्या है, यहाँ पे कोई भी रीएब्जॉर्प्शन नहीं हो रही, जबकि हमारी बॉडी मैक्सिमम रीएब्जॉर्प्शन करने की कोशिश करती है, ठीक है। सो यहाँ पे ब्लड में कोई भी रीएब्जॉर्प्शन नहीं हो रही। सो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, how it is different from the normal kidney.
There is no reabsorption occurs here. So now comes to the another topic, that is organ donation. Organ donation भी एक ऐसा ही पार्ट है। कुछ लोग, ठीक है, कुछ लोगों के केस में, आ, सम डिजीजेज और लाइक कुछ एक्सीडेंटल केसेस या कुछ भी हो गया, सो ऑर्गन्स को, ऑर्गन्स को, आ, बदलने की ज़रूरत पड़ जाती है, ठीक है। तो ऑर्गन कहाँ से, वो ऑर्गन कहाँ से मिलेगा? बाजार में तो बना मिल नहीं रहा, एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ही डाल सकते हैं, एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन में ही डाल सकते हैं, एक हेल्दी ह्यूमन से ही दूसरे, आ, आ, पेशेंट में डाला जा सकता है। सो हेल्दी ह्यूमन अपना अगर ऑर्गन दे देगा तो वो खुद कैसे जिंदा रहेगा, उसके पास कौन सा दूसरा ऑर्गन है? नहीं, कुछ ऑर्गन्स ऐसे हैं हमारी बॉडी के अंदर, अगर हम उसको डोनेट करते हैं तो हमारी बॉडी भी काम कर सकती है और जो पेशेंट है उसकी बॉडी भी काम कर सकती है। सो, जिंदा रहते रहते भी when the donor is alive, donor कौन हुआ? जिसने डोनेट करना है, और रेसिपिएंट कौन हुआ? डोनर कौन है? जिसने डोनेट किया। रेसिपिएंट कौन हुआ? जिसने रिसीव किया, जिसको चाहिए, ठीक है। तो अब ये डोनर की kidney है, हेल्दी kidney, डिजीज्ड किडनीज इस तरह से हो गई। तो डोनर की kidney को यहाँ से निकाल के यहाँ पे रेसिपिएंट की kidney के साथ अटैच कर दिया गया, रेसिपिएंट के पास kidney दे दी गई, ठीक है। तो जैसे कि kidney है, हमारी बॉडी में दो किडनीज होती हैं, बट एक kidney अपना काम कर सकती है, तो एक kidney किसी को डोनेट की जा सकती है। लीवर हो गया, जैसे कुछ पार्ट लीवर का, सारा लीवर नहीं, कुछ लीवर का पार्ट डोनेट किया जा सकता है क्योंकि कुछ टाइम में लीवर अपना वापस से रीजनरेशन कर लेता है। लंग्स भी हैं, वो भी डोनेट की जा सकती हैं when the donor is still alive. But about, uh, apart from these three organs और कुछ टिश्यूज के अलावा हम जिंदा रहते बाकी चीज़ें डोनेट नहीं कर सकते। तो जब किसी भी इंसान की जस्ट आफ्टर डेथ कोई डेथ हो गई, ब्रेन डेथ हो गई, तो जस्ट आफ्टर द डेथ उसके ऑर्गन्स किसी रिक्वायर्ड पेशेंट को डोनेट किए जा सकते हैं। सो ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन में सर्जिकली रिमूवल होती है, सर्जिकल रिमूवल होती है यहाँ से डोनर से, ताकि वो रेसिपिएंट को आगे, अ, ट्रांसप्लांट कर सके। सो ट्रांसप्लांटेशन की रिक्वायरमेंट, ट्रांसप्लांट मतलब एक से निकाल के दूसरे को देना, ठीक है, इज रिक्वायर्ड जब रेसिपिएंट का ऑर्गन डैमेज हो गया है थ्रू डिजीज और इंजरी के कारण, ठीक है। और ये जो tra-, organ donation है, irrespective of age, irrespective of gender, men और वुमेन कोई भी डोनेट कर सकते हैं।
So this is about the EXCRETION in case of the human beings, hemodialysis and the organ donation. Now the last part which is left is EXCRETION in case of plants. अब अगर आप प्लांट्स में बात कर रहे हैं तो प्लांट्स में एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स कौन से कौन से हैं? गैशियस वेस्टेज, ठीक है, carbon dioxide, oxygen, excess water, ठीक है, ये सारे के सारे वेस्टेज हैं। फर्स्ट अगर हम बात करते हैं गैशियस वेस्टेज की, गैशियस वेस्टेज किसके थ्रू निकलते हैं? स्टोमेटा के थ्रू, वी ऑल नो दैट, ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं। सेकंड है वाटर वेपर्स। वाटर वेपर्स किसके, ये भी एक किस्म से वेस्ट ही है प्लांट्स के केस में। वाटर वेपर्स किसके थ्रू निकल रहे हैं? ट्रांसपीरेशन के थ्रू, कहाँ से? लीव्स में से। थर्ड हो गया सॉलिड वेस्टेज, जो कि प्लांट की बॉडी में स्टोर होते हैं। कैसे? वो अपने लीव्स को शेड कर देती है, बार्क को पील कर देती है, fruits जो हैं उसके गि-, निकल के गिर जाते हैं। सो ये सारे के सारे इसके एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स ही हैं। अब जो gums हैं, resins हैं, जिसे हम कलेक्ट करके हम फर्दर यूज़ कर लेते हैं, वो हमारी समझदारी है, बट ये प्लांट्स का क्या है, एक एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है, ठीक है, जो उसकी बार्क में से निकलता है। So this is how the EXCRETION occurs in case of the plants. So waste products leaves में भी स्टोर होते हैं जो फॉल ऑफ हो जाती हैं, कुछ resins की फॉर्म में ओल्ड जाइलम में पड़े होते हैं जो कि एक्सक्रीट आउट हो जाते हैं, ठीक है, और कुछ प्लांट्स अपना वेस्ट सब्सटेंसेस सॉइल के अंदर भी एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। So this is all about the, uh, EXCRETION in case of the plants and animals. I hope this is all clear with you. If you still have any doubts, you know how to contact me. Okay, so if you like this video, please press the like button and share it among your friends, and don't forget to subscribe this channel. Thank you. Bye-bye. Take care and have a nice day.